हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? बहुत अच्छे होंगे। माई सेल्फ प्रदीप यादव। हम पढ़ रहे हैं रेशियो, उसी को आगे बढ़ाते हुए आज क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का पहला क्वेश्चन है, पाँच साल पहले पिता और पुत्र की आयु का अनुपात सात अनुपात दो था, दस साल बाद उनकी आयु का अनुपात दो अनुपात एक होगा, तो पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात करिए। तो आप बताइएगा, पाँच साल पहले तो किससे? आज से। आज का मतलब वर्तमान समय से, प्रेजेंट टाइम से। कै साल पहले? पाँच वर्ष पहले। पिता और पुत्र की आयु का अनुपात कितना है? तो वो कहता है सात अनुपात दो है। लेकिन आज से कितने साल बाद? दस साल बाद पिता और पुत्र की आयु का अनुपात दो अनुपात एक होगा। तो अब बताइए, पाँच साल पहले कौन था? पिता और पुत्र थे। और दस साल बाद कौन है? पिता और पुत्र। तो आयु का अंतर समान होना चाहिए। तो यहाँ आयु का अंतर कितना है? पाँच का है। और यहाँ आयु का अंतर कितने का है? एक का है। तो आयु का अंतर समान होना चाहिए, तो यहाँ भी पाँच होना चाहिए। तो पाँच से गुणा करेंगे, और जब पाँच से गुणा करेंगे तो इसके अनुपात में भी गुणा होगी। तो हम कह सकते हैं पाँच दूनी दस होगा और पाँच ही का ना पाँच होगा। अनुपात वही है, अनुपात की वैल्यू बढ़ चुकी है। तो अब बताइए पहले कितना था? हमारे अनुसार सात अनुपात दो था। तो अब बताइए सात से पिता की आयु कितनी हो जाती है? दस हो जाती है। तो कितनी बढ़ी है? तीन बढ़ी है। हमारे हिसाब से तीन बढ़ी है। और समय का गैप कितना है? पाँच साल पहले और दस साल बाद। तो दस और पाँच कितना होता है? पंद्रह। तो पंद्रह वर्ष बराबर होगा तीन के, तो तीन से डिवाइड करेंगे तो एक की वैल्यू कितनी आएगी? पाँच वर्ष आएगी। एक का मान कितना आ चुका है? पाँच वर्ष आ चुका है। आपसे क्या पूछा है? तो पूछा है पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात करिए। तो आप बताइएगा पुत्र की आयु यहाँ पर कितनी थी? दो थी। तो एक का मान पाँच है, तो दो का मान कितना हो जाएगा? दस वर्ष। तो ये वर्तमान आयु नहीं है, लेकिन कितने साल पहले है? पाँच साल पहले। तो पाँच साल पहले पुत्र की आयु कितनी थी? दस वर्ष थी। तो आज कितनी होगी? तो आप कह सकते हैं पंद्रह वर्ष होनी चाहिए, और यही इसका आंसर हो जाता है। कितने वर्ष? पंद्रह वर्ष। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है तीन हजार रुपए को ए, बी और सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाता है ताकि ए को बी और सी द्वारा प्राप्त राशि का एक बटा तीन प्राप्त हो। तो आप बताइएगा कितने रुपए को बांटना चाहता है? तीन हजार रुपए को बांटना चाहता है। किसमें बांटना चाहता है? ए में, बी में और सी में। मगर वह किस प्रकार से बांटना चाहता है? सवाल में दिया है। तो उसने कहा ए को जो धन प्राप्त हो, ए को जो धन प्राप्त हो वो बी और सी को संयुक्त रूप से प्राप्त धनराशि का कितना होना चाहिए? एक बटा तीन। इसका मतलब इनको तीन प्राप्त होगा तो इसको कितना प्राप्त होना चाहिए? एक प्राप्त होना चाहिए। तो अब एक बात बताइएगा, तो यहाँ पर कौन है? ए है और यहाँ दोनों है, तो हम कह सकते हैं हमारे अनुसार तीनों को कितने रुपए प्राप्त हुए हैं? तो तीन यहाँ है, एक यहाँ है, तो हम कह सकते हैं कितने प्राप्त हुए तीनों को? चार प्राप्त हुए। आगे क्या कहता है, लेकिन बी को जो धन प्राप्त हो, किसको? बी को। तो आगे सवाल में कहा है बी को जो धन मिले वह किसके, ए और सी के संयुक्त धन का कितना होना चाहिए, दो बटा तीन होना चाहिए। तो इसका मतलब इनको तीन मिले तो इसको कितना मिलना चाहिए, दो मिलना चाहिए। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं इनको तीनों को संयुक्त रूप से कितना धन मिलना चाहिए, तो A plus B plus C इनके अनुसार कितना होना चाहिए, पांच होना चाहिए। तो आप बताइएगा तीनों व्यक्ति यहाँ पर है और तीनों व्यक्ति यहाँ पर है, यहाँ अनुपात के अनुसार चार तीनों का वैल्यू है और यहाँ अनुपात के अनुसार तीनों की वैल्यू कितनी है, पांच, मगर दोनों का मान बराबर होना चाहिए। तो बराबर होने के लिए इन दोनों का एलसीएम कितना होना चाहिए, बीस होना चाहिए। तो बीस होने के लिए इसे किससे गुणा करें, पांच से गुणा करें, और बीस होने के लिए इसे किससे गुणा करें, चार से। तो चार से इसके अनुपात में गुणा कर दीजिएगा और पांच से इनके अनुपात में गुणा कर दीजिएगा। तो जैसे ही पांच से गुणा करेंगे तो ए अनुपात बी और सी का वैल्यू कितनी हो जाती है, तो यहाँ पर क्या होगा, पांच हो जाएगा और यहाँ कितना हो जाता है, पंद्रह। और इसी अनुसार नीचे वैल्यू कितनी हो जाती है, बी अनुपात ए प्लस सी की वैल्यू कितनी हो जाती है, तो यहाँ आठ हो जाती है और यहाँ कितना हो जाती है, बारह। तो अब बताइए तीनों का मान कितना है, बीस यहाँ है और बीस यहाँ है। अब बीस में से ए को कितना प्राप्त हुआ है, तो आप कहेंगे पांच प्राप्त हुआ है, और बी को कितना मिला है, तो आप कह सकते हैं बीस में से बी का हिस्सा कितना है, आठ है। तो सी को कितना मिले ताकि टोटल जो हो जाए बीस हो जाए, तो आठ पांच तेरह होता है और तेरह और सात कितना होता है, बीस। तो तीनों को मिलने वाला धन का अनुपात आ चुका है पांच अनुपात आठ अनुपात सात आ चुका है। इस तरह का सवाल सबसे ज्यादा आता है रेशियो में, ध्यान रखिएगा। अब बताइए जब तीनों का अनुपात आ चुका है, आपसे किसका हिस्सा पूछा है, सी का हिस्सा। तो अब बताइए टोटल जोड़िए, आपके अनुसार तीनों को मिलने वाला धन कितना है, तो आप बताएंगे कितना था, बीस था। तो तीनों को कितना मिलेगा, बीस, और बीस बराबर कितने के, तीन हजार के। तीन हजार के जीरो से जीरो काटिए, दो से इसको डिवाइड करेंगे तो एक की वैल्यू कितनी आएगी, डेढ़ सौ आएगी। जब एक का मान डेढ़ सौ आ चुका है तो आपसे सी की वैल्यू पूछा है, तो सी कितना था, सात, तो पंद्रह सत्ते कितना होता है, एक सौ पांच होता है। तो एक हजार पचास सी को मिलेगा। तो यही इसका आंसर हो जाता है। कौन सा आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उसने कहा देखिएगा भाजक, भाजक को क्या कहते हैं, डिवाइजर कहते हैं, और रिमाइंडर। तो भाजक और शेषफल का अनुपात कितना है, तीन अनुपात दो है, और भाजक और भागफल का अनुपात कितना है, सात अनुपात बारह है। तो अब एक बात बताइएगा, तो मैं आपसे कह सकता हूं यहाँ कौन है, भाजक है, और इसका अनुपात कितना है, तीन है, और आगे क्या दे रखा है, शेषफल। तो शेषफल का अनुपात कितना है, तो अनुपात दिया है दो दिया है। अब नीचे देखिएगा, नीचे अनुपात किस किस का दिया है, तो नीचे है भाजक और भागफल का। तो भाजक का अनुपात कितना है बताइएगा, सात है, और भागफल का अनुपात कितना दिया है, तो आप कह सकते हैं भागफल का अनुपात है बारह है। तो अब बताइए इन दोनों के बीच का अनुपात कितना है? बारह अनुपात सात है और इन दोनों के बीच का अनुपात कितना है? तीन अनुपात दो है। तो कंबाइंड रेशियो निकाल लेंगे तो यहाँ कुछ नहीं लिखा, यहाँ सात लिख दीजिएगा और यहाँ कुछ नहीं लिखा है तो इसके आगे तीन लिख दीजिएगा। तो तीनों का कंबाइंड रेशियो आ जाएगा। बारह तिया कितना होता है? छत्तीस होता है और सात तिया इक्कीस होता है और इसी प्रकार से सात दूनी चौदह होता है। तो तीनों का कंबाइंड रेशियो आ चुका है। अब आगे क्या कहता है, यदि शेषफल कितना है इसका, कितना दे रखा है? चौदह दिया है। तो अब एक बात बताइए, हमारे अनुसार कितना है? चौदह है। तो सवाल में भी कितना दिया है? चौदह दिया है। तो आप बताइएगा रिमाइंडर कितना है? फोर्टीन है। तो इससे इसको डिवाइड करेंगे तो एक की वैल्यू कितनी होगी? एक हो जाएगी। इसका मतलब सवाल की वैल्यू और मेरे अनुसार जो मानी गई वैल्यू बराबर है। तो अब एक बात बताओ, इसका भी मान रियल में कितना हो जाएगा? 21 हो जाएगा। और इसका भी वैल्यू रियल में कितनी हो जाएगी? 36 हो जाएगी। ये क्या है? भागफल है। और ये क्या है? इसका भाजक है। अब सवाल तो आगे बढ़ता है, सबसे इंपॉर्टेंट है। वो कहता है भाज्य को, डिवाइडेंट को नौ से डिवाइड करें तो शेषफल क्या होगा? पहले इसकी वैल्यू तो पता होगी तभी तो निकाल पाएँगे। तो कैसे निकालते हैं आप बताइएगा। ये क्या होता है? भाजक होता है। और ये क्या प्राप्त होता है? भागफल होता है। और बच क्या जाता है? शेष बच जाता है। और बीच में क्या होता है? भाज्य होता है। तो इसका फॉर्मूला आप जानते हैं, भाजक गुणा भागफल और प्लस शेष और बराबर क्या होता है? भाज्य होता है, नहीं होता है? तो हमारे पास सबकी वैल्यू है, देखिएगा। अब बताइए भाजक कितना है हमारे पास? 21 है। 21 गुणा किसके साथ? भागफल के साथ। तो भागफल कितना है? 36 है। तो ये क्या आएगा? 36 और प्लस क्या होना चाहिए? शेष होना चाहिए। और शेष कितना है आपका? 14 है। तो ये किसकी वैल्यू आ चुकी है? आप कह सकते हैं भाज्य की वैल्यू आ चुकी है। अब इसको किससे भाग करनी है? नौ से भाग करनी है। तो नौ से भाग करेंगे तो नौ इसको भी डिवाइड करेगा, नौ इसको भी डिवाइड करेगा। तो नौ जब इसको डिवाइड करेगा तो नौ इसको प्रॉपर काट देगा, यहाँ से शेष क्या आएगा? ज़ीरो, क्योंकि नौ से क्या कट जाता है? छत्तीस। जब नौ से गुणनफल कट देगा, एक नंबर कट जाता है तो उसका गुणनफल भी उससे कट जाएगा। लेकिन जब नौ किसको भाग करने जाएगा? चौदह को भाग करने जाएगा, तो नौ का नौ बचेगा कितना? पांच शेष। और यही आपसे पूछा गया है कि नौ भाज्य को डिवाइड करें तो कितना शेष आएगा, तो इसका आंसर कितना आ जाता है? पांच। बड़ा अच्छा सवाल है एग्जाम के हिसाब से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वो कहता है देखिए संख्याओं के इन समूह में से कौन सा सतत अनुपात है। तो आप बताइए सतत का मतलब एक क्रम में अनुपात बढ़ रहा है बेटा। तो अब ध्यान रखिएगा, यदि मैं आपसे कहता हूं यहाँ कितना लिखा है? सात है, और सात के साथ क्या लिखा है? इक्कीस लिखा है, और यह क्या लिखा है? तिरसठ। तो इसमें कितने नंबर की गुणा की गई है? तो आप कहेंगे तीन की। तो आगे भी कितने की गुणा होनी चाहिए? तीन की। यदि सेम नंबर मल्टीप्लाई करेंगे तो वह सतत अनुपात होता है। तो अब बताइए यहाँ पर तीन की मल्टीप्लाई है और यहाँ पे भी तीन की मल्टीप्लाई है, तो आप इसको कह सकते हैं ये क्या है? एक सतत अनुपात की फॉर्म में लिखा है। अब इसी प्रकार से यहाँ देखिएगा, तो हम यहाँ किससे गुणा करते हैं? चार से। तो इसमें भी किसने गुणा करते हैं? चार से। तो जितनी मल्टीप्लाई पहले नंबर में हुई है उतनी मल्टीप्लाई बाद वाले नंबर में हुई है, तो ये भी क्या होगा? इसका सतत अनुपात होगा। लेकिन पहले के अनुसार देखिएगा पॉइंट चार है और पॉइंट सॉरी तीन दशमलव छह है और यह कितना है? तीन दशमलव दो चार है। तो अब देखिएगा इसमें कितने की गुणा हुई है? तो नौ की गुणा हुई है, इसमें भी नौ की गुणा हुई है, मगर अनुपात गलत है। देखिएगा यहाँ पॉइंट नहीं होना चाहिए, पॉइंट कहाँ होना चाहिए था? यहाँ होना चाहिए था। तो ध्यान से करिएगा, पहला नंबर ये सतत अनुपात नहीं है, समान नंबर से मल्टीप्लाई नहीं हुई है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? दूसरा और तीसरा। तो दूसरा और तीसरा किसमें है? सी इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक शहर की आबादी में लगातार दो वर्षों में 10% और 20% की वृद्धि हुई, किंतु तीसरे वर्ष में 25% की कमी हुई, तो तीसरे वर्ष में जनसंख्या और तीन वर्ष पूर्व जनसंख्या का अनुपात ज्ञात करिए। तो एक शहर की जनसंख्या थी, पहले कितनी बढ़ी है? तो वो कहता है पहले दो वर्ष बढ़ी है, तो पहले 10% बढ़ी, दूसरे पर, दूसरे वर्ष कितनी बढ़ी? 20%, लेकिन अगले तीसरे वर्ष जो घटी है कितनी? 25% घटी है। तो पहले दो वर्ष बढ़ी है और तीसरे वर्ष वह घटी है। तो अब एक बात बताइएगा, तो पहले 10%, तो 10% का रेशियो कितना होता है? 10, एक बटा दस, तो 10 से कितनी हुई है पहले साल? यदि पहले साल 10 थी आबादी तो अगले साल कितनी हुई है? 11 हुई है। मगर अगले साल कितने परसेंट बढ़ी है? 20%, तो 20% को हम क्या लिख सकते हैं? एक बटा पांच, तो पांच थी तो पांच से रेशियो कितना हो जाता है? छह। लेकिन अगले वर्ष कितने परसेंट है? 25% घटी है, चार से एक घटी है, तो आप कहेंगे चार थी, चार से कितनी हो जाती है? तीन हो जाती है। ये तीनों वर्षों का क्या हो चुका है? अनुपात हो चुका है। तो आप बताइएगा, यदि मैं काटना चाहता हूं तो काट सकता हूं, यहाँ पर ये दो है और ये कितना है? दो से इधर कट जाए, क्रॉस कट सकता है। अब बताइए तीनों साल का, तो तीनों साल का हम एक साथ रेशियो निकालें तो पांच, देखिए पांच से पचास और पचास और ये कितना हो जाएगा? सौ, और इधर कितना हो जाता है? निन्यानवे हो जाता है। तो अब बताइए तीन साल पहले कितनी थी? सौ थी, तो तीन साल बाद कितनी हो जाती है? निन्यानवे हो जाती है। तो आपसे ये पूछा है तीसरे वर्ष में, तीसरे वर्ष में, तो तीसरे वर्ष में आबादी कितनी है? निन्यानवे है, और तीन वर्ष पूर्व कितनी आबादी थी? सौ थी, तो आप कह सकते हैं सौ अनुपात कितना हो जाता है? ये वाला आंसर आएगा, ध्यान रखिएगा, निन्यानवे अनुपात सौ, क्योंकि पहले कौन सी आबादी आनी चाहिए? तीन वर्ष में जनसंख्या और तीन वर्ष पूर्व जनसंख्या का अनुपात, तो तीन वर्ष पूर्व जनसंख्या का अनुपात कितना है? सौ है, और तीन साल बाद कितना है? निन्यानवे, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक बक्से में पेन है, पेंसिल है और रबड़ को तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में रखा जाता है। तो पेन है, तो बताइएगा पेन है, पेंसिल है और रेजर है, इरेजर। अब बताइए इनका अनुपात कितना है? तीन अनुपात दो अनुपात एक है। आगे क्या कहा है? यदि पेन, पेंसिल और रबड़ की कीमत तीन, दो और दो रुपए है, इसका मतलब इसकी कीमत कितनी है? इसकी कीमत तीन रुपए है और इसकी कीमत कितनी है? तो वो कहता है दो रुपए है और इसकी कीमत कितनी है? तो उसने कहा दो रुपए है। तो हमारे पास रियल नंबर नहीं था, ये एक अनुपात था। बॉक्से में तीन पेन होंगे तो दो पेंसिल होंगी तो एक इरेजर होगी। तो अब एक बात बताइएगा, यदि मैं आपसे कहूँ इन्हीं की संख्या को हम मान ले तीन पेन थे तो तीन पेन थे तो एक पेन कितने का है? तीन रुपए का। तो पेन कितने रुपए के थे टोटल? नौ रुपए के। इसी प्रकार से तो आप कह सकते हैं पेंसिल कितनी थी? दो थी, तो दो पेंसिल कितने रुपए की होनी चाहिए टोटल? चार रुपए की। और इरेजर कितने की है? एक दो रुपए की। तो यहाँ पर भी कितने रुपए होने चाहिए? दो रुपए होने चाहिए। तो अब बताइए दो रुपए, चार रुपए और नौ रुपए, ये मेरे अनुसार है। तो टोटल जोड़ते हैं तो ये कितना जाता है? तो आप बताएँगे यहाँ पंद्रह आ जाएगा। तो हमारे अनुसार बॉक्स में कितने रुपए का मटेरियल है? तो आप कहेंगे पंद्रह रुपए का, लेकिन बक्से में कितने रुपए का मटेरियल दे रखा है? दो सौ पिचासी का। तो आप पंद्रह से दो सौ पिचासी को आप भाग करते हैं, देखते हैं पंद्रह से पंद्रह का ना पंद्रह होता है। अब बताइए पंद्रह का ना पंद्रह बचा कितना? तेरह, पंद्रह नंबर एक सौ पैंतीस होता है। तो एक की वैल्यू कितनी आ चुकी है? उन्नीस आ चुकी है। लेकिन आपसे क्या पूछा है? तो बक्से में कितने पेन हैं? तो अब बताइए एक का मान कितना है? तो उन्नीस है। तो बक्से में पेन कितने हैं? तो पेन कितने होने चाहिए? एक का मान उन्नीस है तो उन्नीस तिया कितना होता है? सत्तावन होता है। और यही इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। उसने कहा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक करिएगा। एक अमीर व्यक्ति ने चार बच्चों में 725 उपहार बांटे। पहले बच्चे के हिस्से में आए, देखिए पहले बच्चे के हिस्से में आए गिफ्ट दूसरे बच्चे के हिस्से में आए गिफ्ट का दुगना है। तो आप कह सकते हैं पहले बच्चे को जो गिफ्ट मिले हैं वह दूसरे बच्चे के गिफ्ट से कितना गुना है? दो गुना है। तो इसका मतलब इसे दो गिफ्ट मिले हैं तो इसे एक गिफ्ट मिला है। लेकिन आगे क्या कहा गया है? उसने कहा दूसरे बच्चे के हिस्से में आए गिफ्ट का दुगना है, तीसरे बच्चे के हिस्से में आए गिफ्ट का तीन गुना है। किसके पास? पहले बच्चे के पास। तो हम कह सकते हैं पहले बच्चे के पास तीसरे बच्चे से कितने गिफ्ट? तीन गुना गिफ्ट आए हैं। लेकिन आगे क्या कहा है, ध्यानपूर्वक करेंगे, देखिएगा। आगे कहता है चौथे बच्चे के हिस्से में जो गिफ्ट आए हैं पहले के अनुसार, तो चौथे बच्चे के हिस्से में गिफ्ट जो आए हैं वो चार गुना है। तो अब एक बात बताइए, सारे रेशो में कौन बराबर है? तो सारे रेशो में एक बच्चा कॉमन है, एक है, एक है, सब में है, तो एक की वैल्यू सब जगह बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ कितने से गुणा कर देते हैं हम? तो यहाँ दो है, यहाँ तीन है, यहाँ चार है। तो अब बारह बना लेंगे तो यहाँ छह से गुणा कर दीजिएगा और यहाँ भी गुणा किससे कर देंगे आप? चार से, क्योंकि चार से गुणा करेंगे तो पहले बच्चे की संख्या देखिए कितना नंबर आ जाएगा, बारह आ जाएगा। और इसी प्रकार से यहाँ किससे गुणा कर दीजिएगा, तीन से। तो ये वाला रेशियो कितना हो जाता है, वन रेशियो सेकंड बच्चे का, तो बारह अनुपात कितना हो जाता है, छह। और इसी अनुसार यहाँ क्या हो जाता है, पहले बच्चे से तीसरे बच्चे का रेशियो कितना हो जाता है, तो वो कहता है बारह अनुपात चार हो जाता है। और इसी अनुसार यहाँ पर पहले और फोर्थ बच्चे का रेशियो कितना हो जाता है, बारह अनुपात कितना हो जाता है, तीन हो जाता है। तो अब बताइए पहला बच्चा हर जगह बराबर हो चुका है, तो इनका हम कंबाइंड रेशियो निकालेंगे। तो कंबाइंड रेशियो का मतलब पहला, दूसरा और तीसरा और चौथे बच्चे का जब रेशियो निकाला जाएगा अब कितना हो जाता है, तो आप बता सकते हैं। तो बताइए पहले बच्चे पर कितने गिफ्ट हैं, बारह है, तो दूसरे पर कितने हैं, छह है, और तीसरे पे कितने हैं, चार है, और चौथे पे कितने हैं, तीन है। तो ये तीन चारों का अनुपात आ चुका है। अब बताइएगा मेरे अनुसार कितने गिफ्ट हैं, तो बारह और छह अट्ठारह होता है, अट्ठारह और चार बाईस और बाईस तीन पच्चीस होता है, मगर सवाल में कितने हैं, सात सौ पच्चीस है। अब मैं इसको इससे डिवाइड करता हूं, देखिएगा, तो आप कह सकते हैं पच्चीस ही, पच्चीस से जब डिवाइड करेंगे, पच्चीस दूनी पचास होता है, तो बच्चा कितना है बाईस, पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस होता है, तो एक का मान कितना आ चुका है, उनतीस आ चुका है। लेकिन आपसे क्या पूछा है, पहले और दूसरे बच्चे द्वारा कुल प्राप्त उपहारों की संख्या ज्ञात करिए। तो अब बताइए इनके पास कितने उपहार है, दोनों के बच्चों के पास, पहले और दूसरे के पास। तो पहले के पास कितने हैं, बारह और छह अट्ठारह, तो अट्ठारह है, एक की वैल्यू उनतीस है, तो अट्ठारह गुणा इधर कर देंगे और उनतीस गुणा कितना हो जाता है, अट्ठारह हो जाता है। तो उनतीस गुणा अट्ठारह की वैल्यू कितनी होती है, पाँच सौ बाईस होती है, और ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। बड़ा अच्छा सवाल है, एग्जाम के हिसाब से कर सकते हैं। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। उसने कहा विष्णु बारह मेज और छह कुर्सियां खरीदने के लिए पांच हजार रुपए खर्च करता है। तो विष्णु जो है कितने टेबल, उसने कहा टेबल कितनी थी बारह और चेयर कितनी है नहीं पता है, लेकिन टेबल की जो प्राइस है वो कितने रुपए है, पचास रुपए प्रति टेबल, और चेयर हमें नहीं पता तो हमने कितनी मान ली, एक्स रुपए मान ली, सॉरी एक्स चेयर मान ली, और इनका रेट कितना था, तो इनका रेट था चालीस रुपए। तो अब एक बात बताइए, टेबल कितनी थी, बारह थी, और बारह टेबल कितने के हिसाब से, पचास रुपए के हिसाब से कितने की होनी चाहिए, तो आप कह सकते हैं छह सौ रुपए की होनी चाहिए। और यहाँ कितनी चेयर है, एक्स है, तो चालीस के हिसाब से कितने की होनी चाहिए, चालीस एक्स। मगर टोटल कितने की खरीदी है उसने, पांच हजार रुपए की। तो आप बता सकते हैं पांच हजार बराबर कितने, छह सौ प्लस चालीस एक्स, इसको इधर लेके जाएंगे तो आप कहेंगे चालीस एक्स बराबर कितने के होगा, चार हजार चार सौ के। जीरो से जीरो भाग करेंगे, इससे जब हम डिवाइड करेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, 110 आएगी। अब x की वैल्यू अब कितनी आ चुकी है? 110 आ चुकी है। आपसे क्या पूछा है? आपसे पूछा गया है कुर्सियों की संख्या मेज की संख्याओं से किस अनुपात में है। तो मैं यदि आपसे कहूं इसका मान कितना था, x का मान तो 110 था, तो यहाँ 110 रखिएगा और यहाँ कितना था 12, तो दोनों के बीच का अनुपात कितना होगा? तो दोनों के बीच का अनुपात होगा दो से काट लीजिएगा तो यहाँ कितना आएगा छह, और यहाँ पर कितना आएगा पचपन आएगा। तो इन दोनों के बीच का अनुपात किसका होगा? छह अनुपात पचपन का होगा। तो पहले किसका पूछा गया? कुर्सी का पूछा गया, चेयर का। तो चेयर का अनुपात पहले पचपन है और बाद में टेबल का है, तो कितना अनुपात हो जाएगा? पचपन अनुपात छह हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक व्यक्ति की मासिक आय और खर्च का अनुपात सात अनुपात तीन है। तो आप बताइए इनकम और उनके खर्च का रेशियो दे रखा है, कितना दे रखा है? सात अनुपात कितना तीन दिया है। अब आगे क्या कहा गया है, वो कहता है यदि उनका खर्च कितना दिया है चौवन सौ रुपए दिया, तो चौवन सौ बराबर कितने के, तो आप कहेंगे तीन के। तो अब तीन से भाग करिएगा तो एक का मान कितना होगा, 180 होगा, 1800 होगा। जब एक की वैल्यू 1800 है तो आपसे क्या पूछा गया है, मासिक आय ज्ञात करिए। तो आय ज्ञात करेंगे तो 1800 गुणा, तो आप कह सकते हैं सात, और इसका मान क्या होता है बारह हजार छह सौ रुपये होगा, और यही इसका करेक्ट इनकम देखिए आ जाती है, और यही इसका आंसर सी हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा, एक्स अपॉन फोर बाई बराबर कितने के हैं, थ्री अपॉन फोर के। तो इसको इधर ले जाएंगे तो एक्स अपॉन या फोर से फोर काट दीजिएगा तो यहाँ क्या बचेगा एक्स और नीचे बचेगा बाई और बराबर थ्री अपॉन वन आ जाएगा। इसका मतलब एक्स की वैल्यू कितनी रख सकते हैं आप, तीन रख सकते हैं, और वाई की वैल्यू कितनी रख सकते हैं, एक रख सकते हैं। तो आपसे इसका मान पूछा है तो बड़ा सिंपल हो जाता है सवाल। तो किस प्रकार से कर पाएंगे, तो आप कहेंगे two x plus three y और यहाँ क्या पूछा है एक्स माइनस के टू बाई। तो एक्स की वैल्यू कितनी है, थ्री है, तो थ्री टू जा सिक्स, और यहाँ कितना आ जाता है, तो आप कहेंगे थ्री अपॉन कितना आएगा, तो अब यहाँ बताइए थ्री और माइनस के टू हो जाता है, ऊपर वैल्यू आ जाएगी नाइन बटे वन, तो इसका मान कितना हो जाना चाहिए, नो हो जाना चाहिए, और यही इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक करेंगे देखिएगा। उसने कहा एक कंपनी तीन प्रकार के बक्सों का निर्माण करती है, प्लास्टिक है, लकड़ी है और कांच है। प्लास्टिक, लकड़ी और कांच के बक्सों की संख्या का अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन अनुपात पांच है। लकड़ी और कांच के बक्सों की संख्या के बीच का अंतर 144 है। तो यदि प्लास्टिक के बक्सों की संख्या में 25% की वृद्धि हो जाए तो अब प्लास्टिक के बक्सों की संख्या कितनी होनी चाहिए। तो अब बताइए हमारे पास तीन प्रकार के बक्से हैं बनाए गए, प्लास्टिक है, फिर क्या है वुड है, लकड़ी का है, और क्या है गिलास है, कांच का है। अब गिलास देखिएगा, प्लास्टिक है, वुड है और ग्लास से बनाए गए बक्सों का अनुपात कितना है? तो दो अनुपात तीन है, अनुपात पांच है। आगे क्या कहा है आपसे सवाल के अनुसार? उसने कहा है लकड़ी और कांच के बक्सों की संख्या के बीच का अनुपात। तो आप बताइएगा किस प्रकार से लकड़ी, तो आप बताइए लकड़ी और किसके, कांच के, तो इन दोनों के बीच का अंतर कितना है? तो वो कहता है 144 है। तो इन हमारे अनुसार कितना अंतर है? दो का, और सवाल के अनुसार कितना है? 144 का। तो दो से भाग करेंगे तो कितना आएगा? बहत्तर आएगा। तो अब एक बात बताइए, एक की वैल्यू कितनी आ चुकी है? बहत्तर आ चुकी है। लेकिन आपसे पूछा है प्लास्टिक के बक्सों की संख्या में 25 परसेंट की वृद्धि हो जाए, तो पहले बक्सों की संख्या पता होगी तभी तो 25 परसेंट की वृद्धि निकालेंगे। तो अब बताइए प्लास्टिक के बक्सों का अनुपात कितना था? दो। तो आप बता पाएंगे कितना आएगा? 144 आएगा, क्योंकि एक का मान बहत्तर है तो दो का मान कितना हो जाएगा? 144 हो जाएगा। मगर उसमें कितने की वृद्धि करनी है? 25 परसेंट की। तो हम कह सकते हैं 144 गुणा कितना हो जाता है? 25 परसेंट। तो 25 ऊपर आएगा, 125 हो जाता है, नीचे कितना आ जाता है? 100 आ जाता है। अब जब हम इसे भाग करते हैं, 25 पंजे 125 होता है और 25 चौका 100 होता है। जैसे ही हम इसको भाग करते हैं तो हम कह सकते हैं यह कितना आएगा? 36 आएगा। और 36 गुणा कितने के? पांच के। और 36 गुणा पांच कितना होता है? 180 होता है। इसका मतलब 25 परसेंट वृद्धि करने के बाद प्लास्टिक बक्सों की संख्या कितनी होगी? 180 होगी। और यही आपसे पूछा गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? दो संख्या दो संख्या पांच अनुपात तीन के अनुपात में है और इन दोनों संख्याओं के बीच का अंतर कितने का है? चौंतीस का है। तो आप बताइए दो संख्या थी पांच अनुपात तीन के अनुपात में थी और दोनों संख्याओं का अंतर कितना दे रखा है? चौंतीस दे रखा है। तो अनुपात का अंतर कितना है? दो। मेरे हिसाब से दो है, सवाल में कितना है? चौंतीस है। तो आप कह सकते हैं एक की वैल्यू कितने के बराबर है? सत्रह के। और जब एक का मान सत्रह के बराबर है तो आपसे पूछिए छोटा नंबर कितना होगा, तो तीन की वैल्यू निकाली तो सत्रह गुणा तीन, तो सत्रह ते क्या होता है? इक्यावन होता है। तो इक्यावन इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? चतुर्थ देखिए चतुर्थ अनुपात पूछा है तो आपको ये बताया गया है ए है, बी है और सी है, इनका चतुर्थ अनुपात निकालते हैं। तो आप कहते हैं बाद वाले दो नंबरों की मल्टीप्लाई करते हैं, बी गुणा सी अपॉन क्या हो जाता है? ए। तो ये कौन सा अनुपात कहलाता है? चतुर्थ अनुपात कहलाता है। तो अब बताइए हमारे पास क्या था? हमारे पास था बारह की पावर पैंतीस था और दूसरा क्या था? तीन की पावर बारह था और चार की पावर बारह था। इनका हमें चतुर्थ अनुपात निकालना है। तो अब बताइएगा लास्ट के दो नंबर है, इसको हम ए कह दें, इसको बी कह दें और इसको हम सी कह दें। तो लास्ट के दो नंबर की मल्टीप्लाई करेंगे और जब लास्ट के नंबर की दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन की पावर कितना आएगा? बारह, और चार की पावर भी कितना आएगा? बारह आएगा। डिवाइड बाई बारह की पावर कितना होगा? पैंतीस होगा। तो ये एक बात बताइए, इनको हम लिख सकते हैं पावर समान है, और जब पावर समान है तो तीन गुणा चार और की पावर क्या लिख सकते हैं? बारह लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और बारह की पावर है कितना होगा? पैंतीस होगा। तो अब यदि मैं आपसे कहूँ तीन चौक बारह होता है तो बारह की पावर कितना है? बारह है। और नीचे क्या है? बारह की पावर कितना है? पैंतीस है। अब पावर ऊपर जाती है तो पावर माइनस की हो जाती है, और जब माइनस की पावर होगी तो आप देखिएगा क्या होगा, बारह की पावर बारह था और गुणा बारह की पावर कितना है? पैंतीस है। तो दोनों का अंतर कर दीजिएगा, क्योंकि बेस इक्वल होता है, क्या होता है? बेस इक्वल होता है तो पावर माइनस हो जाती है, यदि है प्लस है एक माइनस है, जुड़ जाती है। जब इन्हें जोड़ेंगे तो आप कहेंगे बारह की पावर कितना आएगा यहाँ पर, तो आप कह सकते हैं चौबीस आ जाएगा। यहाँ कितना आ जाएगा? सॉरी चौबीस नहीं तेईस आएगा। तो बारह की पावर दोनों को घटाएँगे तो यहाँ क्या आएगा? माइनस के तेईस आएगा। ये इसका आंसर हो जाता है, क्योंकि जब इन दोनों का बेस इक्वल होगा तो पावर ऐड हो जाती है, जब पावर ऐड होगी तो माइनस का पैंतीस है और प्लस का बारह है, जब ऐड होगी तो कितना आएगा? माइनस के तेईस हो जाता है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक छात्र द्वारा प्राप्त किए गए अंक उसके द्वारा पढ़ाई में लगे समय के अनुक्रमानुपाती होता है। तो इसका मतलब एक छात्र ने जितने अंक प्राप्त करे हैं, तो नंबर्स जितने प्राप्त किए हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, उसमें पढ़ाई में लिए गए समय के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। आगे कहता है, अब देखिए सबसे पहले इनको हम इसको हटाएँगे तो इसे कांस्टेंट मान लीजिएगा, तो k बराबर t, तो पहले इसकी वैल्यू निकलवाएगा। इस तरह का सवाल रेशियो में सबसे ज्यादा आता है, ध्यान रखिएगा। तो अब एक बात बताइए, जब k का मान निकलवाएगा तो आपको नंबर भी देगा और उन नंबर को लाने में लिया गया समय भी देगा। तो आप बताइए जैसे आगे बढ़ेंगे तो छात्र प्रति घंटा कितनी घंटे पढ़ाई करता था? प्रतिदिन चार घंटे पढ़ाई करता था। तो टाइम कितना है? तो उसने कहा चार घंटे हैं, और उसके नंबर कितने प्राप्त हुए? साठ अंक प्राप्त हुए। तो यहाँ पर क्या जाएगा? साठ अंक प्राप्त हो जाएँगे। इससे हम इसको भाग करते हैं तो k का मान कितना आ जाएगा? दस आ जाएगा। K का मान कितना आ जाता है? दस आ जाता है। अब आगे क्या कहा है देखिएगा, तो पिछहत्तर अंक प्राप्त करने के लिए उसे प्रतिदिन कितने घंटे पढ़ाई करनी होगी? तो आप बताइए n बराबर क्या दिया है? K और t दिया है। तो n की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको, कितने नंबर आने चाहिए? पिछहत्तर। और इसका मान कितना है? दस है। और बराबर देखिएगा गुणा टी आ जाएगा। अब इसको नीचे लाएँगे तो सात दशमलव पांच बराबर टी। इसका मतलब उसको कितने अंक लाने हैं? पिछहत्तर अंक लाने हैं, तो उसे कितने घंटे पढ़ना चाहिए? तो आप बता सकते हैं यहाँ पर कितना आंसर आ जाएगा पिछहत्तर अंक प्राप्त करने के लिए। तो अब एक बात बताओ, सॉरी यहाँ पर पंद्रह था, यहाँ पर कितना आएगा ये?
यहाँ कितना था ये पंद्रह, क्योंकि जब चार से काटेंगे तो यहाँ पंद्रह आ जाएगा, और जब यहाँ पर पंद्रह आएगा तो आप कह सकते हैं यहाँ पर भी वैल्यू कितने के बराबर आएगी, यहाँ पर भी पंद्रह रखा जाएगा के का मान, और जब इसको इससे डिवाइड करते हैं तो कितना माना जाएगा, पांच। इसका मतलब उसे पिछहत्तर अंक लाने के लिए कितने घंटे पढ़ाई करनी पड़ेगी, पांच घंटे पढ़ाई करनी पड़ेगी। नॉर्मल सा सवाल है, मगर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाले क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं रेशियो में, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, आपसे कहा है ए अनुपात बी है, ए अनुपात बी कितना दे रखा है, तीन अनुपात दो दिया है। आगे दे रखा है बी अनुपात सी, तो सी का अनुपात दे रखा है, बी अनुपात सी का मान कितना दिया है, पांच अनुपात चार दिया है। तब बताइएगा ए बी सी का अनुमान निकालना है, तो यहाँ पर कोई अनुपात नहीं लिखा है तो इस अनुपात को यहाँ लिख दीजिएगा, और यहाँ अनुपात कुछ नहीं लिखा है तो इसी अनुपात को यहाँ लिख दीजिएगा। तो अब बताइए ए का अनुपात कितना होगा, दोनों गुणा कर सकते हैं, पांच तिया पंद्रह, पांच दूनी दस और चार दूनी आठ होता है। तो ये किसका अनुपात आ चुका है, ए अनुपात बी अनुपात सी का। तो दस, पंद्रह, दस और आठ, पंद्रह, दस और आठ, यही इसका आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आगे कहा है, देखिए क्या कहा है सवाल में, ए अनुपात बी कितना दिया है, सात अनुपात नौ दिया है, और बी अनुपात सी, तो बी अनुपात सी का मान कितना है, पांच अनुपात छह, तो पांच यहाँ रखिएगा और छह यहाँ रख दीजिएगा। अब बताइए यहाँ नौ दिया है तो इसी के नीचे नौ लिख दीजिएगा, इसके आगे क्या लिख दीजिएगा, पांच, तो ये क्या निकल जाएगा, इनका कंबाइंड रेशियो निकल जाएगा। तो आप बताइए पांच सत्ते क्या होता है, पैंतीस होता है, और यहाँ कितना आता है, नौ पंजे पैंतालीस होता है, और नौ छंग चौवन होता है। तो ये किसका अनुपात आ जाता है, कंबाइंड रेशियो आ जाता है ए बी और सी का। लेकिन आपसे आपसे क्या पूछा है, सी एन और ए का अनुपात पूछा, तो सी की वैल्यू कितनी है, चौवन है, और ए की वैल्यू कितनी है, पैंतीस है। तो अब यही आपसे पूछा गया था, यही इसका आंसर हो जाता है। तो चौवन अनुपात क्या होगा इसका, पैंतीस इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उसने कहा आठ और बीस का तृतीय अनुपात, आप जानते हैं तृतीय अनुपात क्या होता है, ए अनुपात, ए और बी दो नंबर्स हैं, इनका क्या निकालना है, तृतीय अनुपात। तो बाद वाले नंबर का स्क्वायर करके पहले से डिवाइड कर दें तो ये अनुपात क्या बन जाता है, तृतीय अनुपात बन जाता है। तो अब बताइएगा बाद में कितना है, बीस है, बीस गुणा बीस और किससे डिवाइड कर दीजिएगा, तो आप कह सकते हैं आठ से डिवाइड करिए, चार से काट दीजिएगा, चार दूनी आठ होता है, चार पंजे बीस होता है, और चार दो से इसे काट दीजिएगा तो यहाँ कितना आएगा, दस आ जाता है। तो इन नंबर्स का तृतीय अनुपात कितना होना चाहिए, पचास होना चाहिए, और यही इसका आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ए अनुपात बी बराबर कितना है, तो ए का मान कितना है? पांच के अनुपात में दिया है और बी का मान कितना दिया है? सात के अनुपात में। मगर आपसे वैल्यू क्या पूछा है? सिक्स ए स्क्वायर माइनस के टू बी स्क्वायर अपॉन आपसे पूछा है बी स्क्वायर माइनस के ए स्क्वायर पूछा है। अब एक बात बताइएगा, अब ए की वैल्यू कितनी रख सकते हैं? पांच, तो पांच का वर्ग कितना होता है? पच्चीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, तो यहाँ क्या आ जाएगा? डेढ़ सौ आ जाएगा माइनस, तो बताइए बी का मान कितना है? सात का वर्ग उनचास, और उनचास की गुणा किससे कर दीजिएगा? दो से, तो यहाँ कितना आ जाता है? अट्ठानवे आ जाता है। अब बताइएगा बी का मान कितना है? उनचास है, और यहाँ पर कितना आ जाता है? पच्चीस हो जाता है। अब बताओ ऊपर क्या वैल्यू आएगी आपके अनुसार? तो मैं आपसे कह सकता हूँ दो जोड़ेंगे तो आप कह सकते हैं ऊपर कितना आएगा? बावन आ जाएगा, क्योंकि अट्ठावन और दो कितना होता है? सौ, और पचास और ज्यादा है तो अंतर कितना आएगा? बावन आ जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर कितने का अंतर आएगा? तो आप कह सकते हैं चौबीस का अंतर आएगा। तो अब इसको हम किससे भाग कर दें? चार से भाग कर दें, ऊपर तीन आएगा और नीचे क्या आ जाएगा? छह आ जाएगा। तो आपका आंसर कितना होगा? तेरह अनुपात छह इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? चतुर्थ अनुपात निकालना है। तो अभी सेम है, ए है, इसे बी मान लीजिएगा, इसे सी, और बाद वाले दो नंबर की गुणा करेंगे, बी गुणा सी और बट्टे पहले वाले से डिवाइड कर देंगे। तो अब बताइए क्या आएगा? आठ दशमलव चार गुणा चार दशमलव दो और डिवाइड बाई किससे कर देंगे? पहले वाले नंबर से। तो यहाँ कितना आ जाता है? पॉइंट से पॉइंट हज़ार आता है, चौदह छह क्या होता है? चौरासी होता है। अब छह दूनी बारह होता है, छह चौक चौबीस और एक पच्चीस होता है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? पच्चीस दशमलव दो इसका आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? दो बेलन की त्रिज्या दो अनुपात। तो आप बताइए दो बेलन है हमारे पास, ये क्या है? इसकी रेडियस है आर वन है, एक बेलन और है हमारे पास, इसकी रेडियस क्या है? Are to है। इसकी हाइट दे रखी है हमारे पास, कितनी दे रखी है इसकी? एच वन, और इसकी क्या दे रखी है? एच टू। तो इनका अनुपात दिया है, इन दोनों का अनुपात क्या है? दो अनुपात एक है, और इन दोनों का अनुपात कितना दिया है? पांच अनुपात दो है। लेकिन आपसे क्या पूछा है? इनका वॉल्यूम पूछा है, तो वॉल्यूम का रेशियो पूछा है। तो आप जानते हैं बी वन बराबर क्या होगा? Pi R one square H one होता है, और बी टू का मान क्या होगा? वॉल्यूम टू जो आएगा वो क्या आएगा? पाई are to का स्क्वायर और एच टू आ जाता है। तो बताइए पाई से पाई कट जाता है, आर की वैल्यू कितनी है? या दो है, तो दो का वर्ग कितना होगा? चार होगा। तो यहाँ क्या आएगा? चार गुणा, यहाँ बताइए इसका मान कितना था? तो आप बताइए चार, यहाँ पर क्या आ जाएगा? चार। तो इसके साथ क्या आएगी? हाइट आएगी, चार गुणा क्या आएगा इसका? पांच आ जाएगा। और इसके अनुसार आप बताइए यहाँ पर कितना था?
तो इसका मान कितना है, रेडियस इसकी एक है और एक गुणा एक हो जाती है। तो आपके अनुसार यहाँ पर कितनी वैल्यू हो जाएगी, बीस ऊपर आएगा और नीचे कितना एक आएगा, यही इसका अनुपात हो जाएगा, बीस अनुपात एक हो जाता है। फॉर्मूले फॉर्मूला याद होना चाहिए, वॉल्यूम आपको सिलेंडर का वॉल्यूम पता होना चाहिए, बी वन बराबर होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो इसकी आर अलग है, इसकी आर अलग है, इसकी एच अलग है, इसकी एच अलग है, तो आर वन यहाँ लिखा और are to यहाँ लिखा, तो अनुपात कितना आएगा, बीस अनुपात एक हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ए बी सी का रेशियो दे रखा है, two ratio three ratio four दिया है, मगर आपसे ये पूछा है, तो आप बताइए दो बटे तीन होता है यहाँ, और यहाँ क्या है तीन बटे चार है, और यहाँ पर कितना है चार बटे दो है, और अनुपात बटे में नहीं होता तो इनका एलसीएम कितना होगा, तो बता सकते हैं बारह होगा। तो बारह बनाने के लिए यहाँ पर किससे गुणा करिए, चार से, चार दूनी आठ हो जाता है, और यहाँ तीन से तो तीन तीन नौ हो जाता है, और यहाँ छह से तो छह चौक चौबीस हो जाता है, तो इनका वैल्यू कितनी हो जाएगी, आठ अनुपात नौ अनुपात चौबीस इसका मान हो जाता है, और यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वो कहता है एक डिब्बे में पैंतालीस बल्ब हैं जिनमें से बारह बल्ब खराब है, तो आप बताइए फोर्टी फाइव बल्ब थे जिनमें से बारह खराब थे, तो सही कितने होंगे आप बता सकते हैं। तो अब मैं आपसे कह सकता हूँ यहाँ तैंतीस सही होंगे। तो आपसे क्या पूछा है, अच्छे बल्ब डिब्बे में अच्छे बल्ब और कुल बल्ब का अनुपात बताइए। तो अच्छे बल्ब कितने हैं, तैंतीस थे, अब कुल बल्ब कितने हैं, पैंतालीस है। इनके बीच क्या पूछा है, अनुपात पूछा है, तो तीन से भाग कर देंगे तो ग्यारह और यहाँ पंद्रह। तो इसका मतलब यदि टोटल बल्ब कितने होंगे, पंद्रह होंगे, तो सही बल्ब कितने होंगे, ग्यारह होंगे, तो यही इसका आंसर हो जाता है। तो ग्यारह अनुपात पंद्रह इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वो कहता है तीन धनात्मक संख्या दो अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में है, तो दो अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में है। अब उसने आगे कहा उनके वर्गों का योग कितना है, तीन सौ बयालीस है। तो यदि मैं आपको यहाँ पर ये कह देता हूँ, इसको हम क्या मान ले, टू एक्स, इसको हम मान ले थ्री एक्स, इसको हम क्या मान ले, फाइव एक्स मान ले। अब इनके वर्गों का योग कितना है, तीन सौ बयालीस है, तो इसका वर्ग करेंगे तो कितना आएगा, चार एक्स स्क्वायर, और यह क्या आएगा, नौ एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर कितना आएगा, पच्चीस एक्स स्क्वायर। अब इनके वर्गों का योग दे रखा है तीन सौ बयालीस दे रखा है, तो इन सबको जोड़ेंगे तो जैसे ही जोड़ते हैं तो यहाँ कितना आ जाता है, चौंतीस आ जाता है, और चौंतीस और कितना हो जाता है चार, अड़तीस, अड़तीस एक्स स्क्वायर बराबर कितने के, तो आप कहेंगे तीन सौ बयालीस, और इससे हम इसको डिवाइड करेंगे कितनी बार जाएगा, नौ बार, तो आप कह सकते हैं एक्स स्क्वायर बराबर क्या आएगा, नौ, तो एक्स स्क्वायर बराबर नौ है तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी, तीन होगी। अब आपसे आगे क्या पूछा है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करिए, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी थी, इसमें फाइव एक्स थी, तो एक्स का मान कितना है, तीन है, तो पांच तिया पंद्रह हो जाता है, तो बड़ी नंबर्स कितना होगा इसके अंदर, पंद्रह हो जाता है, और ये इसका आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आपसे पूछा है ए अनुपात बी का मान कितना दिया है, सात अनुपात चार दिया है, तो ए और बी का अनुपात कितना है, अब बताइएगा, मेरे अनुसार ए की वैल्यू सात है और बी की वैल्यू कितनी है? चार है। अब इन दोनों का अंतर अनुपात के अनुसार कितना होना चाहिए? तीन। मगर सवाल में कितना दिया है? नौ दिया है। तो तीन बराबर नौ के तो एक का मान कितना हो जाता है? तीन हो जाता है। जब एक की वैल्यू तीन आ चुकी है, आपसे क्या पूछा है? ए प्लस बी का मान ज्ञात करिए। तो पहला आप बताइएगा, ए की वैल्यू रियल कितनी होगी? इक्कीस होगी। इसी अनुसार बी की रियल वैल्यू कितनी होगी? बारह होगी। और दोनों का योग बताइएगा, तो दोनों का योग जो होगा वो कितना होगा? तैतीस हो जाता है। तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? ए, बी और सी का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात पांच है। तो अब बताइए पांच बी, तो ए का मान कितना था? दो था, तो पांच दूनी दस हो जाता है, माइनस बी का मान कितना था? सॉरी यहाँ पर क्या है? फाइव बी है, माइनस ए और प्लस टू सी बराबर कितना दिया है? एक सौ पंद्रह दिया है। आगे देखिएगा, तो आपसे क्या पूछा है? बी का मान पूछा है। तो यदि मैं आपसे कहता हूं यदि इसका मान हम यही मान ले तो बी का मान कितना है? तीन है, तो तीन पंजे कितना होता है? पंद्रह होता है। और ए की वैल्यू कितनी है? दो, तो दो यहाँ रख दीजिएगा। और सी का मान कितना है? पांच, पांच दूनी दस रख दीजिएगा। अब बराबर कितने के? क्योंकि ये वैल्यू रेशियो वैल्यू है, ध्यान रखिएगा। तो यदि मैं आपसे यहाँ कहता हूँ ध्यानपूर्वक, तो इन्हें जोड़ेंगे तो पच्चीस हो गया, और पच्चीस में दो गया तो तेईस हो गया। तेईस बराबर कितने के? एक सौ पंद्रह के। इससे हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ कितना आ जाता है? एक का मान कितना आ चुका है? पांच आ चुका है। जब एक की वैल्यू पांच आ चुकी है तो आपसे पूछा है बी का मान ज्ञात करिए। जब एक का मान पांच है तो बी का मान कितना होगा? तीन गुणा पांच के होगा, तो पांच तिया पंद्रह हो जाता है और ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। यही आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ मिलते हैं, ठीक है।